जय छत्तीसगढ़, वंदे मातरम। प्रिय प्रतिभागियों, आज हम लोग छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन की कक्षा शुरू करने जा रहे हैं और ये क्लास छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन आप पाएंगे CGPSC के अंतर्गत विभिन्न परीक्षाओं में ये सिलेबस शामिल है। साथ ही साथ cgvyapam के अंतर्गत भी देखेंगे बहुत सारी परीक्षाएं। आप देखेंगे पिछले संडे को ही पेपर हुआ था व्यापम में फॉरेस्ट गार्ड। तो व्यापम में आप देखेंगे आरआई, पटवारी, है ना, अभी देखोगे प्रयोगशाला परिचारक, भृत्य, चौकीदार, कम से कम 60-70 प्रकार की परीक्षाएं होती हैं स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, CGPSC से लेकर cgvyapam, उन सभी में आप पाएंगे छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन। तो इसके लिए आज हम क्लास शुरू करने जा रहे हैं। आप सभी से अनुरोध है कि क्लास को आप लाइव जुड़े हैं तो फटाफट अपने दोस्तों को शेयर कर देंगे, साझा कर देंगे। ये लाइव क्लास का डेमो चल रहा है वैसे तो, फिर उन बच्चों को ये क्लासेस मिलती हैं रेगुलर जो बच्चे रजिस्ट्रेशन कराते हैं। तो आप लोग के लिए ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों क्लास उपलब्ध रहेगा, आप लोग हम मेरी क्लास से रेगुलर जुड़ सकते हैं। तो आज हम लोग छत्तीसगढ़ के ज्योग्राफी के अंतर्गत छत्तीसगढ़ के इतिहास हम लोग शुरू कर रहे हैं कि छत्तीसगढ़ बना कैसे। जहन में ये बात आती है कि राज्य का निर्माण हुआ तो कैसे हुआ, बहुत पहले से हुआ है क्या कि अभी कुछ साल हुए हैं कि आप सभी को तो मालूम है वैसे कि छत्तीसगढ़ जो है कब बना, तो बचपन से पढ़े हो, 1 नवंबर 2000 को हमारा छत्तीसगढ़ का गठन हुआ। पर 1 नवंबर 2000 को जो गठन हुआ छत्तीसगढ़, 26वां राज्य नौवें पंचवर्षीय योजना में, उस समय तत्कालिक प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे, तत्कालीन मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह थे, होम मिनिस्टर लाल कृष्ण आडवाणी थे। तो ऐसा नहीं कि इन्हीं के प्रयास से ही सब कुछ हुआ, ये लोग प्रयास किए, लेकिन इससे पहले भी राज्य बनने के लिए कई प्रयास किए गए, अथक प्रयास, सतत प्रयास, तब जाके छत्तीसगढ़ जो है 1 नवंबर 2000 को देश का 26वां राज्य बना, ठीक है ना। तो इसके इतिहास को हमको समझने का प्रयास करना है, तो थोड़ा सा समझना है, आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा। छत्तीसगढ़ का ये इतिहास नहीं है, मतलब कहा जाए तो इतिहास बोल भी सकते हो, पर इसको मैं हमेशा जब पढ़ाता हूँ तो इसको मैं जियोग्राफी का पार्ट मानता हूँ, ठीक है, छत्तीसगढ़ के भूगोल का। तो आप सभी पर प्रतिभागी थोड़ा ध्यान सुनेंगे। जब भी हम छत्तीसगढ़ को पढ़ें तो एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखना, ये क्लास बिल्कुल जीरो से एडवांस लेवल तक ले जाऊंगा और बिल्कुल सारगर्भित चीज़ों को ही मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। जिसको बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने का शौक है छत्तीसगढ़, इसके लिए मैं स्पेशल बैच लेता हूँ, मोर छत्तीसगढ़ बैच, जो बहुत मोर होता है, वास्ट होता है। लेकिन ये क्लास एकदम खासम खास, ठीक है, एकदम खास खास चीज़ों को मैं बताने का प्रयास करूंगा जो एग्जाम में बार बार फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है। ध्यान दीजिएगा, हमारा जो छत्तीसगढ़ का जीएस है, अपने आप में काफ़ी वृहद हो चुका है आज के परीक्षा के स्तर को देखा जाए तो। छत्तीसगढ़ का जीएस, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन, समझ जाएंगे आप लोग। तो छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन जब हम पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपको क्या पढ़ना चाहिए, हमेशा ध्यान रखना, क्योंकि मुझे मालूम है आप में से कई लोग ऐसे हैं जो छत्तीसगढ़ को पहली बार पढ़ रहे होंगे या पढ़े रहे होंगे कहीं ज़माने में, या फिर एकदम शुरू शुरुआत होगा। तो छत्तीसगढ़ को सामान्य अध्ययन को पढ़ने के लिए सबसे पहले जिला परिचय पढ़ना चाहिए। क्या पढ़ना चाहिए? जिला परिचय। आप सभी जानते हैं कि छत्तीसगढ़ में जो है वर्तमान में कितने जिले हो चुके हैं, तो आप सभी जानते हैं जिलों की संख्या अब कितनी हो चुकी है, तैंतीस जिले। तो तैंतीस जिलों के बारे में सामान्य जानकारियां आपको होनी चाहिए कि कांकेर जिला क्या है, बस्तर जिला क्या है, कब बना, कैसे, यहाँ की खास बातें हैं। तो तैंतीस जिलों के बारे में थोड़ा थोड़ा आइडिया होना चाहिए। फिर उसके बाद हम शुरू करना चाहिए क्या, भूगोल, छत्तीसगढ़ का अपना भूगोल जिसमें हम बात करने वाले हैं। फिर भूगोल आप समझ गए तो छत्तीसगढ़ का आप इतिहास देख लीजिए, क्योंकि छत्तीसगढ़ का अपना इतिहास है। और इस इतिहास के बाद हम देखेंगे छत्तीसगढ़ की जनजाति। तो ये सबसे खास है, मेन मेन छत्तीसगढ़ का ये चार है, कह सकते हो जैसे गाड़ी में चार पहिए होते हैं ना, वैसे ही छत्तीसगढ़ के चार अंग है जिसे छत्तीसगढ़ तेजी से दौड़ता है। इस चार चीज़ों को पकड़ लिए तो छत्तीसगढ़ में कमांड आ जाता है। परंतु इसके अलावा कुछ पार्ट और है, जैसे कि छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था, छत्तीसगढ़ की जो है कला संस्कृति तो खैर जनजाति में आ जाता है, छत्तीसगढ़ का करंट अफेयर ये भी जो है शामिल इसमें रहता है, और एक है पंचायती राज व्यवस्था। पर फिलहाल आपको छत्तीसगढ़ पढ़ना हो, समझना हो तो इन चार चीज़ों में आपका कमांड होना चाहिए। चाहे आप CGPSC में टॉप करना हो तो भी यही फॉलो करना है, फर्स्ट रैंक लाना हो, डिप्टी कलेक्टर बनना हो, या फिर आप कोई भी एग्जाम में नंबर वन रैंक लाना हो, चार चीज़ें सबसे खास है। ठीक है साथियों, तो चलिए आप सभी लोग ध्यान से सुनेंगे मेरी बातों को। तो हम शुरू करने जा रहे हैं छत्तीसगढ़ बना कैसे। तो छत्तीसगढ़ बना कैसे, इस पे मेरी आज क्लास हो रही है, आप सभी लोग ध्यान सुनिएगा। और एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, सूचना है, छत्तीसगढ़ जहाँ जहाँ आपको जिस जिस एग्जाम में छत्तीसगढ़ दिखेगा वहाँ वहाँ मैं दिखूंगा ना। जैसे प्रयोगशाला परिचारक है, ठीक है, असिस्टेंट प्रोफेसर है, प्रोफेसर है, CGPSC प्री है, मेंस है, और आपका शिक्षक भर्ती है, और भी बहुत सारे परीक्षा। छत्तीसगढ़ मतलब आपको मेरी क्लास नजर आएगी, तो आप लोग निश्चिंत रहिएगा जितने भी प्रतिभागी हैं। चलिए तो शुरू करते हैं छत्तीसगढ़ का निर्माण का इतिहास। ध्यान दीजिएगा, लिखना मत, ऑनलाइन वाले लिखेंगे नहीं, आपको सारा चीज़ मिलेगा। चीज़ों को फोकस करना सीखो, एकाग्रता लाना सीखो क्लास में, है ना। लिखना लिखना मत, आप लोग पेन कॉपी बंद करिए, है ना। आप जीवन भर यही करते आए हो कॉलेज स्कूल में कि बस सर बताए तो लिखना चालू, सर बताए लिखना चालू, ऐसा लगता है जानो माना सर और बताएंगे ही नहीं दोबारा।
है ना। ऐसा डर के मारे तो टेंशन मत लेना बाबू रे, टेंशन अब ख़त्म, क्योंकि ज़माना चेंज हो गया है। डिजिटल बोर्ड में पढ़ा रहा हूँ, इसमें क्या है सारा चीज़ें रिकॉर्ड हो जाता है, वीडियो आपको मिल जाता है। तो हमें क्या करना है, अपने पढ़ाई पढ़ाई के तरीकों को चेंज करना है, है ना। तो मैं जैसे पढ़ा रहा हूँ अभी ना, तो आप लोग बाकायदा ध्यान से एकदम सुनो, कैसे घुघुआ कस, है ना। घुघुआ बनना बहुत जरूरी है, उससे क्या है फोकस होता है माइंड, ठीक है। ऑनलाइन वाले ध्यान से सुनना, नहीं तो लोटा में फेंक के मारूंगा। मेरे पास बहुत बड़ा बड़ा लोटा है, बच्चे लोग को मारते रहता हूँ मैं, है ना। चलो तो शुरू करते हैं आज क्लास को। छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण का इतिहास, इसका हम इतिहास आज पढ़ने जा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। छत्तीसगढ़ इतिहास, जिसमें हम समझेंगे कि राज्य बना कैसे। तो जब भी बात आती है छत्तीसगढ़ निर्माण की, तो आप ध्यान दीजिएगा, आप भारत को देख लीजिए, ये हमारा सारे जहां से अच्छा, ऑनलाइन वाले कमेंट करेंगे, हिंदू सीता हमारा। आप सभी को मालूम है कि हमारे भारत देश में कई आए और कई गए, सबको मालूम है नहीं। प्राचीन भारत का इतिहास देखिए तो भारत अखंड भारत था। फिर आप देखेंगे मध्यकालीन भारत में विदेशी आक्रमण हुआ और हम विदेशी आक्रमण के चलते पराधीन हो गए, ठीक है। तुर्की आए, मुगल आए, ठीक है, फिर उसके बाद अंग्रेज लोग आए। तो अंग्रेजों के ज़माने में आपको ध्यान रखना है, ठीक है, पहले तो ये पाकिस्तान भी अपना था, इधर नेपाल भूटान भी अपना था, इधर म्यांमार बर्मा भी अपना था, इधर बांग्लादेश भी अपना ही था। इतना बड़ा विशाल भारत जो है कहलाता था अखंड भारत। तो आप देखेंगे इस भारत भूभाग पर जो है हमारा छत्तीसगढ़ जो है किस तरीके से अवस्थित था भारतीय मानचित्र में, आप गौर से देखिएगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारा छत्तीसगढ़, आप जानते हो छत्तीसगढ़ 2000 से पहले किस राज्य का हिस्सा था, मध्य प्रदेश एमपी, है ना। तो आप ध्यान देंगे यहाँ पर चीज़ें जो है किस तरीके से वर्तमान स्थितियाँ बदल कर कुछ और हो गई है, ये आप देखेंगे इस तरीके से, ठीक है। और इधर आप ये, मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, ये हमारा एमपी समझना, एमपी। फिर बाद में क्या होगा, चौवालीस साल बाद बन के तैयार हो जाएगा सीजी। तो इसी को हमको समझना है, सीजी जो है आया कैसे अस्तित्व में, सीजी का अस्तित्व कैसे आया, ठीक है। आप देखेंगे छत्तीसगढ़ वर्तमान में सात राज्यों से घिरा हुआ है, एक बार छत्तीसगढ़, तो इसी को हमको डिटेल में जानना है, इसके निर्माण के इतिहास को समझना है। ध्यान देंगे छत्तीसगढ़ के निर्माण के इतिहास की परंपरा शुरू कैसे होती है, तो इसके लिए इतिहास आपको ध्यान रखना है। अट्ठारह सौ इकसठ से लेकर वर्ष दो हज़ार के बीच में आपको आना है। अट्ठारह सौ इकसठ से लेकर दो हज़ार, या फिर इसको मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ अट्ठारह सौ चौवन से लेकर दो हज़ार है, ये बोलेंगे तो भी चल जाएगा। बेसिकली इसको लिखने का पीछे मेरा मकसद ये है कि इस समय में छत्तीसगढ़ में ब्रिटिश शासन या कह सकते हो ब्रिटिश हुकूमत का क्या हुआ, आगमन हुआ। और ब्रिटिश ने कहना चाहिए पूरे भारत देश में, जानते हो सत्रह सौ सत्तावन प्लासी का युद्ध, सत्रह सौ चौंसठ बक्सर के युद्ध के बाद भारत के अधिकतर क्षेत्रों में उनका राज्य स्थापित हो गया। तो अठारह सौ चौवन में अंग्रेज लोग आकर क्या किए, छत्तीसगढ़ को अपने अधीन में ले लिए। इससे पहले मराठा लोग का वर्चस्व था छत्तीसगढ़ में, किनका, मराठों का, ठीक है। तो पढ़ोगे आप लोग इतिहास जब आएंगे तो मराठों के बाद जो है अंग्रेजों का यहाँ पर आगमन होता है। और अंग्रेज लोग अठारह सौ चौवन से दो हज़ार, अब यहाँ पर दो हज़ार मैं ऐसे मत बोलना कि दो हज़ार तक अंग्रेज लोग राज किए, यहाँ पर हम लोग अठारह सौ चौवन ब्रिटिश शासन से लेकर वर्तमान छत्तीसगढ़ के बनने तक का सफ़र को हमको जानना है, सफ़र। अच्छा आप मराठे हो ना, हाँ चलो भाई बढ़िया है। तो मराठे लोग यहाँ पर शासन किए थे, उनका भी पूरा पढ़ेंगे कार्य कैसे रहा। तो अठारह सौ इकसठ इसलिए बोला जाता है क्योंकि नाम जो है अस्तित्व थोड़ा सामने आया। तो चलिए अब ये अठारह सौ इकसठ और दो हज़ार को आप लोग को थोड़ा ध्यान देना है। गठन किसका, राज्य का गठन। कौन सा राज्य, हमारा छत्तीसगढ़ राज्य। तो छत्तीसगढ़ राज्य गठन पे चर्चा हो रही है, तो बेसिकली पढ़ना क्या है थोड़ा माइंड में सेट करो। अठारह सौ इकसठ से मैं जाऊंगा, ये मान के चलो कि उन्नीस सौ, ठीक है, ये मैं एक इंटरवल ले रहा हूँ, इसको रटने की जरूरत नहीं, समझना है। फिर उन्नीस सौ से उन्नीस सौ पचास जाऊंगा, ठीक है, उन्नीस सौ पचास, और उन्नीस सौ पचास के बाद ध्यान देना यहाँ पर वर्ष दो हज़ार, ये हो गया। ये कालखंड में आपको तोड़ना है, ये थोड़ा समझिएगा ऑनलाइन वाले। ये मैं कह सकता हूं कि अठारह सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ पचास, ये मोटा मोटा समझ लो, अठारह सौ पचास से लेकर उन्नीस सौ, उन्नीस सौ लेकर उन्नीस सौ पचास, लगभग लगभग पचास साल और पचास साल सौ साल, ठीक है, ये सौ साल बन जाएगा, ये अपना सौ वर्ष होगा, सौ वर्ष। और इधर अपना कितना पचास, उन्नीस सौ पचास के बाद अपन तो देश आज़ाद हो चुका है, है कि नहीं, तो ये अपना अगला पचास वर्ष, ये इसके बाद का तो पढ़ना ही पढ़ना है नो डाउट। तो राज्य गठन के बारे में बात करें तो अठारह सौ इकसठ से उन्नीस सौ, उन्नीस सौ से उन्नीस सौ पचास और उन्नीस सौ पचास से लेकर दो हज़ार, दो हज़ार या दो, समझ गया, वर्ष दो हज़ार। इस बीच में आपको माइंड सेट रेडी करना है, क्योंकि बहुत सारे ईयर पढ़ने रहते हैं, एक साथ पढ़ोगे तो मैं दिमाग खराब हो जाएगा, सन है तो सनसना जाता है दिमाग। तो यहाँ पे क्या करना है, हमको याद करने में आसानी कैसे होगी, ये अठारह सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ के बीच में देखेंगे कौन कौन सी घटना हुई, फिर उन्नीस सौ से लेकर 1950, फिर उन्नीस सौ आज़ादी के बाद कह सकते हो ये अपना 2000 आया समझ में। तो ये अपना 50 साल, ये अपना 50 साल और ये अपना 50 साल। तो देखा जाए तो छत्तीसगढ़ का प्रयास जो है बनाने में या बनने में लगभग 150 साल लग गए। कितने साल लग गए? 150 साल। तो पृथक छत्तीसगढ़ के रूप में देखा जाए तो इसको बनाने में प्रयास हमारा 150 सालों का रहा है। स्पष्ट है, ऑनलाइन के सभी अभ्यर्थी इस बात को समझने का प्रयास करेंगे। लगभग 150 सालों से प्रयास जारी था कि छत्तीसगढ़ एक अपना नया राज्य, पृथक राज्य स्थापित हो। ओके, चलो तो हम लोग अब इसके अंदर घुसेंगे, इसके बीच में घुसेंगे, फिर इस बीच में घुसेंगे इस ईयर में, फिर इसके बीच में घुसेंगे। तो सबसे पहले हमारा पार्ट आता है 1861 से 1900 के बीच में क्या क्या हुआ, है समझ में? तो चलो रेडी हो जाओ। और आप सभी अभ्यर्थियों को मैं छत्तीसगढ़ का मैप बना के दिखा रहा हूं, आप लोग को ऐसा मैप थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस डेली करना है। ओके, आप लोग कभी ये मत सोचना कि हमसे मैप नहीं बनता या नहीं बनता, सब बना सकते हो, डेली बस करना रहता है। तो जैसे कि हमारा जो छत्तीसगढ़ का ये मैप है, ऑनलाइन वाले सभी अभ्यर्थी ध्यान देंगे। छत्तीसगढ़ का मैप आप सभी ध्यान देंगे, ये जो मैप बन रहा है सी हॉर्स की आकृति है। सी हॉर्स जिसको समुद्री घोड़ा भी कहा जाता है, वैज्ञानिक नाम इसका है हिप्पोकैम्पस। हिप्पोकैम्पस ये इसका वैज्ञानिक नाम। आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ की जो आकृति है, आप देखेंगे तो हमारा छत्तीसगढ़ भू आवेष्टित राज्य है, जो कि बीचों बीच है, अंदर में है, इसके आसपास कोई समुद्र या विदेशी राज्य की सीमा लगी नहीं हुई है। ये हमारा छत्तीसगढ़ देखोगे, अभी पढ़ाऊंगा ज्योग्राफी में किसकी लंबाई टोटल कितनी है, तो पढ़ोगे 700 किलोमीटर लंबा, 435 किलोमीटर चौड़ा, ये सब पढ़ेंगे अपन, है ना, इस पर टेंशन नहीं लेना है। अभी बस देख लो छत्तीसगढ़ में वर्तमान में जिलों की संख्या कितनी हो गई है, 33। ये हमारा एमसीबी जिला, ये हमारा कोरिया, ये आपका सूरजपुर, उत्तर में जिला है बलरामपुर, ये आपका सरगुजा और ये अपना जसपुर, ध्यान देंगे। फिर आप देखेंगे तो यहाँ जो क्षेत्र है कोरबा, और कोरबा के नीचे जांजगीर चांपा और इधर है आपका रायगढ़। इस क्षेत्र में देखेंगे तो आपका ये है बिलासपुर, जहाँ से विभाजित होकर उत्तरी क्षेत्र में बना हुआ है आपका गोरेला पेंड्रा मरवाही। फिर आप बाजू में देखेंगे यहाँ पर जो है क्षेत्र ये अपना मुंगेली, और इसी में भी नवीन जिला का निर्माण हुआ है सक्ती, जो कि अभी वर्तमान में सबसे छोटा जिला है। कई बच्चे कमेंट करते रहते हैं बार बार कि सर छत्तीसगढ़ जो है, अभी कई लोग अब पुरानी किताबें रहती है, सर छत्तीसगढ़ का बड़ा जिला कौन सा है, छत्तीसगढ़ का छोटा जिला कौन सा है। तो अभी वर्तमान स्थिति में, आज मैं जिस महीने में बात कर रहा हूँ, जिस ईयर में बात कर रहा हूँ, तो आज के समय में छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल के आधार पर सक्ती है, जिला बिलासपुर संभाग में है ना। अब तो नया जिला बन गया सक्ती।
इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर दुर्ग संभाग में ये आपका कवर्धा, फिर आप देखेंगे हमारा राजनांदगांव क्षेत्र। एक ज़माने में राजनांदगांव जिला सबसे बड़ा हुआ करता था क्षेत्रफल में, आज ये छोटा हो गया। कारण दक्षिण क्षेत्र में यहाँ पर एमएमए जिला बन गया, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी आप लोग सुने होंगे, और इसके उत्तरी क्षेत्र में केसीसी जिला बन गया, KCG, K for Khairagarh, C for Chhuikhadan, G for Gandai, ये जिले बन गए। तो इस प्रकार से राजनांदगांव का सीमा भू क्षेत्र जो है छोटा हो गया। यहीं पर देखेंगे आप दुर्ग संभाग में ये अपना बेमेतरा है, फिर अपना दुर्ग, एक समय में दुर्ग राज्य का सबसे छोटा जिला था भू क्षेत्र के आधार पर, एरिया के हिसाब से, अब जो है सक्ती हो गया जी। फिर आप देखेंगे अपना संजारी बालोद कांग, है ना। अब आते हैं रायपुर संभाग में, तो रायपुर संभाग में आप देखेंगे अपना बलौदा बाजार और ये अपना सारंगढ़ बिलाईगढ़। ध्यान रखेंगे सारंगढ़ बिलाईगढ़ जो है ये एक नवीन जिला बन चुका है जो कि बिलासपुर संभाग में आता है। पढ़ोगे कैसे बना कब बना बाद में बताऊंगा। ये हमारा रायपुर और रायपुर के बाजू में हमारा महासमुंद, ठीक है। महासमुंद बहुत ही खास है सभी दृष्टिकोण से देखोगे तो। ये अपना गरियाबंद जिला और ये हमारा धमतरी, स्पष्ट है। अब आते हैं जैसे ही बस्तर संभाग में आएंगे तो उत्तरी क्षेत्र में स्थापित है जिला उत्तर बस्तर कांकेर, ये उत्तर बस्तर कांकेर है। फिर आप देखेंगे यहाँ पर ये जो क्षेत्र है आपका कोंडागांव, स्पष्ट है, और कोंडागांव के पश्चिमी में क्षेत्र में है नारायणपुर। आप ध्यान दीजिएगा ये जो क्षेत्र है काफ़ी धार्मिक, पौराणिक, ऐतिहासिक रूप से विशेष है, दंतेवाड़ा जिला। और दंतेवाड़ा के पूर्व में छत्तीसगढ़ की आन बान और शान बस्तर जिला। और आप देखेंगे उसके बाद ये जो क्षेत्र है वर्तमान समय में राज्य का सबसे बड़ा जिला, ध्यान सुनेंगे, राज्य का सबसे बड़ा जिला बीजा, बीजापुर, बिग बड़ा है ना, बिग बड़ा बीजापुर, ठीक है। तो याद रखना। अब सबसे छोटा जिला सक्ती है ना, इसलिए सक्ती पे ज़्यादा घमंड नहीं करना चाहिए, ठीक है। देखो सबसे छोटा हो गया सक्ती, है कि नहीं, और बीजा नानचुक बीजा, बड़ी जन बीजा हो गए, तो बीजा सबसे बड़ा जिला। तो आपको ये ध्यान रखना कि ये तैंतीस जिलों से जो है आज हमारा जिला दिख रहा है, आने वाले समय में हो सकता है छत्तीस जिले भी हो जाए, है कि नहीं। ये जिले आप देखेंगे तो आ, हमारा जो मैप है छत्तीसगढ़ का, ये देखोगे तो ये पड़ोसी राज्यों में घिरा हुआ है। यहाँ से हमेशा ध्यान रखना, जब भी बनाओगे यहाँ से बनाओगे। राजनांदगांव को ध्यान रखना, फोकस करना, राजनांदगांव से डिवाइड होगा मातृ राज्य एमपी, फिर ये हमारा यूपी, फिर आप देखो ये दो जिलों को टच करते हुए झारखंड, और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमेशा ध्यान रखना, मैपिंग बहुत तगड़ा होना चाहिए। ये अगर तगड़ा है तो कई बीमारी ऐसी दूर, है ना। ये बोलते हैं ना, सुबह पानी अगर पी लोगे तबीयत से दो लोटा, एक लोटा कम से कम, तो शरीर का पूरा क्या हो जाता है, फिल्टर हो जाता है, है ना। वैसे ही मैप अगर अच्छे से बनाना सीख जाओगे, मैप सही बन जाएगा, मतलब ऐसा नहीं कि जैसा एकदम हूबहू बने, मैप बनाने आना चाहिए, वो हो गया मतलब आधा बीमारी दूर, स्पष्ट है। इसलिए आप लोग को डेली करना है, कोशिश करना है, समय है। फिर आप देखेंगे ये जो क्षेत्र है आपका आंध्र प्रदेश, सबसे सक्षम राज्य कौन सा पड़ोसी राज्य बोलने से आंध्र प्रदेश। फिर आप देखेंगे ये जो क्षेत्र इसका नाम है तेलंगाना, तेलंगाना, और ये है आपका महाराष्ट्र, ठीक है। तो इस प्रकार से नौ राज्यों से घिरा हुआ है। ये कौन सा क्षेत्र है, ओडिशा। तो ये जो छत्तीसगढ़ आप देख रहे हो सात राज्यों से घिरा हुआ है। ये आप मैप देख रहे हो सी हॉर्स, इस मैप का डिजाइनिंग बेसिकली कब हुआ है, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखना है। इस मैप का निर्माण, सही निर्माण कब हुआ है, तो आपको याद रखना है उन्नीस सौ पाँच, पाँच का ठप्पा लगाना है, स्पष्ट है। तो अब इसी राज्य को बनने में कितना प्रयास किए गए हमारे पूर्वजों के द्वारा, उसी को आज जानना है। तो चलो शुरू हो जाओ मेरे साथ। टॉपिक का नाम क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य का गठन। दायरा कैसे करना है, अठारह सौ इकसठ से उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पचास और पचास से दो हज़ार, इस बीच में पढ़ना है इंटरवल में। यहां तक किसी कोई दुख तकलीफ ऑनलाइन वाले समझ में आ रहे हैं? हम्म, चलिए ठीक, समझ में आ रहे हैं ना, कोई दिक्कत ऑनलाइन वाले? जितने भी ऑनलाइन वाले मुझे देख रहे हैं, आप सभी से मेरी अपील है कि फटाफट लाइक बटन को प्रेस कर देंगे। लाइक बटन को, है ना, मैं देख रहा हूँ थोड़ा सा लाइक बटन को प्रेस नहीं कर पा रहे हैं। और आप सभी से गुजारिश भी है कि मेरी ये वीडियो उन तमाम प्रतिभागियों को शेयर कर दीजिए जो छत्तीसगढ़ जीएस पढ़ना चाहते हैं, बहुत ही कॉन्सेप्चुअल तरीके से, अपडेट तरीके से, ठीक है साथियों। तो चलिए यहाँ पर अब बात को आगे बढ़ाते हुए इतिहास पे पहुँचते हैं। ये छत्तीसगढ़ का मैप है, ध्यान दीजिएगा। पहला इंटरवल, पहला पार्ट अठ, या फिर मैं लिख सकता हूं याद करने के तरीके से प्रथम चरण पे हम बात करते हैं। एक काम कर रहा हूं आप लोग के याद करने के तरीके से, ये ये पहला पचास साल को मैं बोल दिया हूं प्रथम चरण। ध्यान देना, क्या है, आज के बच्चे लोग गजनी टाइप से रहते हैं ना, जल्दी भूल जाते हैं, तो उनको मैं थोड़ा सहूलियत प्रदान कर रहा हूं। ये शुरू पचास साल को प्रथम चरण, या उन्नीस सौ से उन्नीस सौ पचास को क्या बोल देता हूं, द्वितीय चरण, चल जाएगा, ताकि तोड़ तोड़ के पढ़ने में मजा आता है। और ये जो पचास साल है इसको बोल देता हूं मैं तृतीय चरण, समझ में आ जाएगा।
कहने का मतलब जब भी कोई बड़ा चीज करना हो तो स्टेप बाय स्टेप करना चाहिए। जैसे तुम लोग थाली में भात खाते हो, एक के संग खा डरथो बता, एक अक्कन ये दे ये दे ये दे ये दे, पूरा थाली भर उरक जाते है ना। रोटी भी खाते तो पूरा रोटी को धर के ऐसे खाते तो हाथी कस नहीं, आराम से। तो वैसे भी यहाँ से हमको पहुँचना है अट्ठारह सौ इकसठ में, कहाँ तक पहुँचना है? दो हज़ार तक। तो स्टेप बाय स्टेप जाएंगे ना भाई, तो इसीलिए मैं टुकड़ों में पढ़ाऊंगा। प्रथम चरण पे हम लोग चर्चा करते हैं, ठीक है दोस्तों। हम्म, चलिए, तो प्रथम चरण में आप लोग गौर करिएगा, अट्ठारह सौ इकसठ को याद करना है। पहला ईयर आपको याद करना है अट्ठारह सौ इकसठ। क्या हुआ था बाबू रे, ध्यान सुनो। अट्ठारह सौ इकसठ में, तो अट्ठारह सौ इकसठ में अंग्रेज आ चुके हैं भारत में, छत्तीसगढ़ में भी आ चुके हैं। मराठे लोग भाग गए, भगा दिए गए, कैसे करो, अंग्रेज लोग बहुत पावरफुल हो गए थे, है ना। फूट डालो शासन करो की नीति, एक से उनके पास दिमाग था, हड़प नीति हड़प नीति दुनिया भर का था, हड़प नीति के माध्यम से हड़प लिए छत्तीसगढ़ को। तो यहाँ पर अट्ठारह सौ इकसठ में आप ध्यान देंगे मध्य प्रांत का गठन हुआ। मध्य प्रांत जिसको अंग्रेज लोग बोलते थे अपने भाषा में सेंट्रल प्रोविंस। ध्यान दें क्या बोलते थे, सेंट्रल प्रोविंस, या फिर शॉर्टकट्स में क्या बोलेंगे इसको, सीपी। क्या बोलेंगे, सीपी। तो मध्य प्रांत का गठन किया गया अंग्रेजों के द्वारा। किनके द्वारा? अंग्रेजों के द्वारा। तो ये जो मध्य प्रांत है इसका गठन अठारह सौ इकसठ में हुआ। आप ध्यान दीजिएगा कि मध्य प्रांत था कहाँ पर, तो मैं इसके लिए एक मैप बना रहा हूँ तत्काल, आप लोग ध्यान दीजिए ना, क्योंकि मध्य प्रांत शब्द को सीखना बोलना आप लोग के लिए बेहद जरूरी है। ये सपोज इंडिया है, तो ब्रिटिश काल में आप देखेंगे तो मध्य प्रांत जो क्षेत्र था आपका काफ़ी बड़ा था। उस समय का मध्य प्रांत जो है काफ़ी बड़ा। सपोज ये मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, आप लोग फोकस करिएगा। ये अपना गुजरात क्षेत्र, आज आप लोग देखते हो ये अपना छत्तीसगढ़ एमपी और ये अपना महाराष्ट्र। तो अट्ठारह सौ इकसठ की बात करें तो अट्ठारह सौ इकसठ में जब मध्य प्रांत का गठन हुआ ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, किसका गठन? मध्य प्रांत। याद रख लो मध्य प्रांत का गठन कब हुआ, डेट भी याद रख लो आप लोग, दो नवंबर। छत्तीसगढ़ कब बना था वैसे? एक नवंबर, ये दो नवंबर। तो दो नवंबर अठारह सौ इकसठ को मध्य प्रांत का गठन हुआ, जिसकी राजधानी थी नागपुर। राजधानी क्या बनेगा? नागपुर, है ना, कैपिटल या राजधानी। तो आप समझ सकते हो राजधानी नागपुर, तो नागपुर कहाँ है वर्तमान में, ले बताओ। नागपुर जो शहर सिटी सुने हो, क्या सिटी बोलते हैं उसको, खाते हो खट्टा खट्टा मीठा मीठा, ऑरेंज, ऑरेंज सिटी सुने हो नहीं? हाँ, सर जी आप ऐप, हाँ सभी प्रतिभागी ध्यान सुनेंगे, पूरा फोकस क्लास में होना चाहिए, बाकी चीज़ें बाद में आप लोग करना, ठीक है। कुछ बच्चे लोग कुछ कुछ पूछ रहे हैं, उनके बातों को मैं बाद में बताऊंगा, है ना, कौन सी भर्ती कब आई, कौन सी भर्ती कब आई, बा, बात करेंगे। पहले अभी फोकस करते हैं, पढ़ाई कर रहे हैं ना। तो 2 नवंबर अठारह सौ इकसठ को मध्य प्रांत का गठन हुआ, जिसकी राजधानी क्या बनी? नागपुर। ये किसके द्वारा बनाया गया बोलने से? अंग्रेज। तो मध्य प्रांत के हिस्से में उस समय ये आपका महाराष्ट्र का, ठीक है, महाराष्ट्र कौन सा क्षेत्र बोलने से आप बोल सकते हो उत्तरी क्षेत्र और इधर पश्चिमी क्षेत्र, सॉरी पूर्वी क्षेत्र ये था। और ये संपूर्ण ये महाराष्ट्र का हिस्सा इतना, ये पूरा एमपी कंप्लीट, पूरा एमपी ना, और कंप्लीट सीजी। तो मध्य प्रांत का जब गठन हुआ अंग्रेजों के द्वारा, है ना, ये एक राज्य बना, ये एक स्टेट बना। तो मध्य प्रांत एक स्टेट बना, सेंट्रल प्रोविंस स्टेट बना। तो इसमें कौन कौन से वर्तमान क्षेत्र आते थे? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। इसको याद करो आप लोग। मध्य प्रांत दिखना चाहिए, मध्य प्रांत बोले से आज का छत्तीसगढ़, मातृराज्य एमपी और महाराष्ट्र का आधा हिस्सा, ये मध्य प्रांत, ध्यान दें, मध्य प्रांत, सेंट्रल प्रोविंस, स्पष्ट है। तो इस सेंट्रल प्रोविंस में छत्तीसगढ़ दिख रहा है। उसमें ना जी ये इसमें कोई संभाग वभाग कुछ नहीं बना था। तो अठारह सौ इकसठ के समय में आपको ध्यान में देना है, यहाँ पर छत्तीसगढ़ में जिले का गठन हुआ पहली बार है। ये जिले वाला कॉन्सेप्ट जो है अंग्रेजों ने लाया, पढ़ोगे आप लोग, जिलेदार परंपरा मराठा और अंग्रेज लोग की देन है। तो छत्तीसगढ़ में तीन जिले बने अठारह सौ इकसठ में। सुने रहो, जिला गठन के जब पढ़ाऊंगा मैपिंग में याद रखना, तीन जिले का गठन कब? दो नवंबर अठारह सौ इकसठ में। कौन कौन सा तीन जिला आप सभी लोग याद रखेंगे। तीन जिला है छत्तीसगढ़ में, आर बी एस, ये याद रखना। आप लोग बस चढ़ते हो नहीं चढ़ते हो? R B S travels, Manish travels, Payal travels, Maharaja travels, दुनिया भर का बस चलता है, तो उसी से याद कर लो रायपुर बस सर्विस। तो आर से आपको याद रखना है रायपुर जिला बना, ठीक है। बी से आपको याद रखना है बिलासपुर जिला बना, और एस से आपको बोलना है संबलपुर। ये तीन जिलों को आपको अच्छे से याद कर लो, नहीं तो पूरा दिमाग का दही हो जाता है। ये तीन जिला का आपको याद रखना है, तीन बड़े बड़े सियान मुखिया जिनका गठन जो है सबसे पहले कब हुआ? अठारह सौ इकसठ को। दो नवंबर अठारह सौ इकसठ को रायपुर पहला जिला बना, बिलासपुर भी जिला बना, संबलपुर जिला बना, जिस समय मध्य प्रांत का गठन हुआ। तो इस मध्य प्रांत में छत्तीसगढ़ क्षेत्र से रायपुर, बिलासपुर, संबलपुर जिला बना था। बस सुने रहो इसको, ठीक है। प्रश्न आता है कि छत्तीसगढ़ का सबसे पहला जिला कौन सा है, तो दहाड़ के बोलना है रायपुर अठारह सौ इकसठ। और कौन सा जिला है? बिलासपुर अठारह सौ इकसठ। संबलपुर कब? अठारह सौ इकसठ।
सुनाई में समझ में आ गया ना? यहां तक किसी कोई दुख तकलीफ? हाँ, आर बी एस, आर बोले तो रायपुर, बी बोले तो बिलासपुर, एस बोले तो संबलपुर। अठारह सौ इकसठ में मध्य प्रांत का जब गठन हुआ, राजधानी बोला नागपुर, आपको ध्यान में रखना है। और इस समय आप लोग पढ़ोगे आ, अंग्रेज अधिकारी थे, अंग्रेज अधिकारी आप लोग पढ़ोगे, आएगा भी है ना, है ना, चाल चल के पढ़ोगे, कौन चाल चल के आएगा। तो तो ये ये घटना समझ में आ गया, अठारह सौ इकसठ मध्य प्रांत का गठन, स्पष्ट है। अब अठारह सौ इकसठ के बाद अगला डेट याद रखना है आपको अठारह सौ बैसठ, इकसठ बैसठ करना है, इकसठ के बाद बैसठ, इतना तो बोल पाओगे ना, इकसठ के बाद बैसठ। चलिए तो ध्यान दीजिएगा, अठारह सौ बैसठ में बातें क्या हो रही है, गौर फरमाइएगा सभी अभ्यर्थी। एक साल बाद छत्तीसगढ़ क्षेत्र जो है उसको बना दिया गया डिवीजन, मतलब संभाग। तो आपको ध्यान रखना है, छत्तीसगढ़ को संभाग बना दिया गया या फिर संभाग का दर्जा, संभाग का दर्जा, एक संभाग के रूप में, एक डिवीजन के रूप में छत्तीसगढ़ को दिया गया दर्जा। छत्तीसगढ़, ये छत्तीसगढ़, ये मैं आप दिख रहा हूं, ये छत्तीसगढ़ क्या बन गया, एक संभाग। कब? अठारह सौ बैसठ। तो इकसठ में मध्य प्रांत का गठन हुआ। मध्य प्रांत, मध्य प्रदेश मत बोलना, मध्य प्रांत मतलब मध्य प्रदेश नहीं, मध्य प्रांत मतलब एमपी, महाराष्ट्र और सीजी, तब लाख मध्य प्रांत, जिसमें से छत्तीसगढ़ अठारह सौ बैसठ में एक संभाग बना। आपको ध्यान रखना है, यहां पे फोकस करो, छत्तीसगढ़ को संभाग का दर्जा, तो अठारह सौ बैसठ में इसी को याद रखना है। अब थोड़े इसके डिटेल में जाना है। ये इकसठ में क्या बोलोगे, मध्य प्रांत का गठन, इतना बोलना सीख जाओगे, रात भी काल को भी पूछूंगा तो बताना है। अठारह सौ इकसठ में बोले तो क्या, मध्य प्रांत का गठन, चुपचाप बोलना है। अठारह सौ बैसठ में क्या बोलना है, छत्तीसगढ़ को संभाग का दर्जा। अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा ऑपरेशन करके बता रहा हूं कि क्या क्या हुआ अठारह सौ इकसठ बैसठ में, आप ध्यान दीजिएगा। अठारह सौ बैसठ में जब संभाग बना छत्तीसगढ़, तो बातें क्या हुई थी थोड़ा समझिएगा। इसी के साथ साथ मध्य प्रांत के भीतर पांच संभाग बने, नोट करेंगे मतलब सुनेंगे। मध्य प्रांत, एमपी में नहीं बोलूंगा नहीं गड़बड़ आ जाएगा। मध्य प्रांत में पांच संभाग बने थे उसमें से, जिसमें से एक संभाग कौन सा था अपना, छत्तीसगढ़ संभाग। वो पांच संभाग का नाम भी सुन लो। मध्य प्रांत में सबको समझ में आ गया, एमपी, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़। ये दिखना चाहिए तुम्हारे दिमाग में, नहीं दिख रहा है मतलब गड़बड़ है भाई। दिख रहा है ऑनलाइन वालों को मध्य प्रांत बोलने से जैसे घुघुआ बोलने से घुघुआ दिखता है, हाथी बोलने से हाथी दिखता है, है नहीं? तो ऐसे ही मध्य प्रांत बोलने से आपको दिखना चाहिए कि मध्य प्रदेश के साथ साथ इधर आजू और बाजू। मध्य प्रांत के इधर क्या है छत्तीसगढ़, इधर क्या है महाराष्ट्र, ये तीनों बोलने से मध्य प्रांत आया समझ में। हाँ, तो देखो, तो मध्य प्रांत में पांच संभाग बने, वो पांच संभाग का नाम सुन लो। तो अपने छत्तीसगढ़ में, अपना छत्तीसगढ़ पहले ले लेते हैं ना भाई, छत्तीसगढ़ संभाग ये पहला, जिसके अंतर्गत आपका रायपुर बिलासपुर आता था। जिला कौन कौन सा? रायपुर, बिलासपुर और संबलपुर। संबलपुर वर्तमान में वैसे उड़ीसा में है, पर अभी सुने रहो फिलहाल। दूसरा संभाग कौन सा बना? तो एमपी क्षेत्र में चले जाओ, मध्य प्रदेश क्षेत्र में। तो मध्य प्रदेश में आपको बोलना है सागर। सागर, अब जाओगे सागर एमपी के, मतलब भोपाल के ऊपर में है, वो उधर ग्वालियर के बाजू में सागर, ठीक है। सागर यूनिवर्सिटी बहुत फेमस यूनिवर्सिटी है। तो सागर ये एमपी में है ना, वर्तमान में कहाँ है? एमपी में है, ठीक। कौन कौन सा जिला था हमको जानने का कोई मतलब नहीं, ठीक है। तीसरा सागर के अलावा जबलपुर, जबलपुर जानते हो ये भी कहाँ है? एमपी, ठीक है। तो एमपी में जबलपुर एक दूसरा संभाग बना। अब हमको क्या करना, जबलपुर में क्या है, काम कर रहे थे तो इसको याद करना, बस सुने रहो, जबलपुर संभाग बना। चौथा संभाग आपको बोलना है नागपुर, जो कि क्या था, जिला मुख्यालय था। और पांचवा संभाग आपको बोलना है गोदावरी। गोदावरी आप जानते हो गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है, कैसे निकलती है, तो आप लोग पढ़े होंगे इंडियन जियोग्राफी में। त्र्यंबकम नासिक जिला में है, त्र्यंबकम की पहाड़ी से निकलती है, ठीक है, गोदावरी नदी जिसको दक्षिण गंगा बोलते हैं। तो ये गोदावरी संभाग। तो ये पांच संभागों का अठारह में गठन हुआ, जिसमें से छत्तीसगढ़ को संभाग का बनने का दर्जा प्राप्त हुआ है, जिसके अंतर्गत रायपुर, बिलासपुर और संबलपुर। तो ये जो छत्तीसगढ़ दिख रहा है ये उस समय एक संभाग था, जो आज एक जिला है। अठारह में इसका पोजीशन क्या था? संभाग, जिसमें ये तीन जिले थे। अब इसमें सबसे खास जो चीज़ नोट करना है, जो एग्जाम में पूछता भी है और जिसमें लोग गच्चा खा जाते हैं, क्या गच्चा खाते हैं? इसमें से जो आपका जो बस्तर संभाग आप देखेंगे तो ये जो बस्तर संभाग है का जो भूभाग है, उन दिनों ब्रिटिश गवर्नमेंट के समय अठारह में छत्तीसगढ़ संभाग का हिस्सा नहीं था। दिलचस्प बात यह है, गौर फरमाएंगे सभी अभ्यर्थी। आपका जो छत्तीसगढ़ है वो रायपुर बिलासपुर संभाग का क्षेत्र, मतलब बस्तर जो है इस छत्तीसगढ़ संभाग का क्षेत्र नहीं था, बल्कि कौन से संभाग का क्षेत्र था? तो याद रखना गोदावरी। कौन सा क्षेत्र था? बस्तर जो क्षेत्र था ये कौन से संभाग में आता था ब्रिटिश काल में या अठारह के आसपास? तो आपको दहाड़ के बोलना है गोदावरी। ये गोदावरी नदी आप लोग जानते हो बहती है इधर, है ना, तो सोच लेना यदि इंद्रावती और गोदावरी दोनों बहिनी है तो बहिनी बहिनी की सुरता कर लो, इंद्रावती छोटे बहिनी, गोदावरी बड़े बहिनी, तो बहिनी बहिनी के साथ यदि मया दिखत नहीं मला मया। तो बस्तर क्षेत्र याद रखना गोदावरी के साथ। बाकी ये जो रायपुर है, सॉरी ये दुर्ग बोल देना, खैर अब रायपुर, इधर ये बिलासपुर और इधर संबलपुर, ये पूरा क्षेत्र ना छत्तीसगढ़ संभाग का हिस्सा था, उन दिनों ये भी शामिल नहीं था। तो अठारह सौ पैंसठ का ये है ऑपरेशन अंदर का, ये कुछ कहानी है जिसको सुने रहना आप लोग, हो गया। अब अठारह सौ पैंसठ के बाद आपको अगला डेट याद करना है, ध्यान देंगे उन्नीस सौ तीन। उन्नीस सौ तीन में हल्का से याद करना है, एकदम कोई इंपॉर्टेंट नहीं, फिर भी सुने रहो। उन्नीस सौ तीन में मध्य प्रांत का जो क्षेत्र है इसमें थोड़ा सा विस्तार हुआ। मध्य प्रांत के क्षेत्र में क्या हुआ, थोड़ा विस्तार बढ़ गया। तो नाम क्या हो गया, विस्तार कैसे हुआ, तो मध्य प्रांत के साथ साथ महाराष्ट्र का एरिया, और या आप देखोगे महाराष्ट्र कहाँ है, ये अपना देखो, ये जो महाराष्ट्र इधर को और पकड़ लिए, ये पकड़ लिए, ये इसको बोलते हैं बरार। क्या बोलते हैं, बरार। जैसे छत्तीसगढ़ बस्तर के लिए एरिया है ना, अलग से एरिया बस्तर, वैसे महाराष्ट्र के एरिया है बरार। तो बरार जो दक्षिणी क्षेत्र है इसको जो है क्या कर दिया गया, मध्य प्रांत का हिस्सा माना गया। तो यहां पर देखेंगे मध्य प्रांत एवं बरार क्षेत्र है, ये हो गया राज्य में थोड़ा सा नाम पुनर्गठन कह सकते हो, मध्य प्रांत एवं बरार क्षेत्र उन्नीस सौ तीन। कोई बहुत बड़ी बात नहीं, हिस्सा इसको क्या कर दिए, ऐड कर दिए। ओके, अब इसके बाद तो ये हो गया आप लोग का लगभग आ, एक मान के चलो प्रथम चरण में ये दो ही घटनाओं को याद करना है। प्रथम चरण में बताया हूँ यहाँ पर, प्रथम चरण में अठारह सौ इकसठ से उन्नीस सौ के बीच में दो ही याद करना है, अठारह सौ इकसठ और अठारह सौ पैंसठ। उन्नीस सौ जैसे छुओगे यहाँ पर, उन्नीस सौ को जैसे छुओगे आप लोग, तो आपको उन्नीस सौ तीन से शुरुआत करना है। यहाँ पे इस बीच में क्या क्या पढ़े, कौन कौन सा ईयर, तो अठारह सौ इकसठ और अठारह सौ पैंसठ हो गए, बस दो ठो घटना, दो ठो ईयर। उन्नीस सौ के बाद ये अपना उन्नीस सौ तीन, अब आऊँगा उन्नीस सौ पाँच, फिर आऊँगा उन्नीस सौ पाँच के बाद और उधर आगे चले तो उन्नीस सौ तीन के बाद उन्नीस सौ पाँच। तो एक काम करते हैं, ये प्रथम चरण में इसी को लेना, एक काम करता हूँ मैं इसको मिटा रहा हूँ, इसको मैं द्वितीय चरण में लूँगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, बन जाएगा। प्रथम चरण द्वितीय चरण में ले रहा हूँ यहाँ पर। ऑनलाइन वाले यहाँ तक किसी को दिक्कत याद करने में, द्वितीय चरण राज्य निर्माण के इतिहास का हम ले लेते हैं इसको उन्नीस सौ से उन्नीस सौ पचास के बीच का प्रमुख घटना है, ठीक है ना। तो इस बीच में आप लोग पहला ईयर देखिए उन्नीस सौ तीन। उन्नीस सौ तीन में क्या हुई बाबू रे बताओ, ऑनलाइन वाले बताएंगे क्या हुआ उन्नीस सौ तीन में। छत्तीसगढ़ के साथ कुछ हुआ क्या? नहीं, वो थोड़ा एरिया याद रखना है आपको, मध्य प्रांत में बरार क्षेत्र शामिल, और एक कहलाने लगा मध्य प्रांत एवं बरार। ओके, अब आते हैं 1905। 1905 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से, ये याद रखना। 1905 में वैसे भारत में आप लोग पढ़ोगे बंगाल विभाजन हुआ था लॉर्ड कर्जन की नीति से, तो 1905 में इसका असर छत्तीसगढ़ में भी देखने को मिला। 1905 में आपको बोलना है छत्तीसगढ़ राज्य का भौगोलिक पुनर्गठन। छत्तीसगढ़ राज्य का क्या हुआ? भौगोलिक पुनर्गठन। जो भूभाग है उसका क्या हुआ? पुनर्गठन हुआ। अब इसी पुनर्गठन के कॉन्सेप्ट को लेकर बार बार पूछा जाता है सवाल पीएससी और व्यापम में। तो छत्तीसगढ़ राज्य का भौगोलिक पुनर्गठन जो हुआ है, आप पढ़े हो इसी 1905 में, आपको याद रखना छत्तीसगढ़ का छत्तीसगढ़ का नक्शा तैयार कह सकते हो, या इसका अस्तित्व में आया इसी 1905 में। तो ये कैसे आया? छत्तीसगढ़ राज्य भौगोलिक पुनर्गठन से। तो इसे कॉन्सेप्ट को कई लोग बहुत अच्छे से याद भी रखते हैं, पर मैं आप लोगों को थोड़ा सा आसान तरीका बताता हूँ, है ना। क्या बात है, काफ़ी लोग बच्चे लोग जुड़ चुके हैं, लगभग 200। हाँ, सरगुजा की धरती से प्रणाम, खुश रहो आप लोग, स्वस्थ रहो, मस्त रहो और मेहनत करते रहो। आने वाले समय बहुत सारी परीक्षाएं आयोजित होने वाली है, तो आप लोग को भी मैं बिल्कुल बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है जी। तो थोड़ा थोड़ा रोज़ पढ़ेंगे तो हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएगा। चलिए, तो सभी अभ्यर्थी ध्यान देंगे, 1905 के अब कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा समझना है। तो 1905 के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आप लोग तैयार हो जाइए। 1905 में आप ये देखेंगे, ये हमारा छत्तीसगढ़ एक पैंतीस एक बयानवे वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है। मध्य प्रदेश से जब विभाजन हुआ तो इसका लगभग तीस दशमलव सैंतालीस प्रतिशत भूभाग ही दिया गया, जो कि भारत के कुल क्षेत्रफल का चार दशमलव एक एक प्रतिशत है। क्षेत्रफल के आधार पर देश का नौवां बड़ा राज्य है। तो ये जो क्षेत्र आप देख रहे हैं, ठीक है, इस क्षेत्र में आपको समझना है 1905 की यादगार घटना। हाँ, गौर फरमाएंगे सभी बहन। 1905, इस 1905 को किस नाम से याद रखना है? छत्तीसगढ़ का भौगोलिक पुनर्गठन। बोलो चलो मेरे साथ, ऑनलाइन वाले घर में बैठे हो तो घर में भी चिल्लाना है दहाड़ के, छत्तीसगढ़ का भौगोलिक पुनर्गठन। ये हो गया। अब ध्यान से देखिएगा, 1905 में आपको ध्यान रखना, ये जो क्षेत्र जो पहले शामिल नहीं था छत्तीसगढ़ का, ये क्षेत्र शामिल हुआ। इसको मैं थोड़ा सा अलग कलर में कर देता हूं। यहाँ पर ये एरिया, ये आपका एरिया है ऐसा, ठीक है। और इसका आना हुआ, इसको मैं प्लस कर दे रहा हूं और कुछ चीज माइनस हुआ। क्या माइनस हुआ देखो यहाँ पर, ये क्षेत्र ये क्षेत्र माइनस हो गया। माइनस मतलब आउटगोइंग, पॉजिटिव मतलब इनकमिंग, इनकमिंग मतलब आया, नेगेटिव मतलब गया। तो कुछ आया और कुछ गया, तो क्या आया कुछ गया, तो आप ध्यान देंगे पांच का आना और पांच का जाना, पांच का आना पांच का जाना, 1905 में पुनर्गठन कहलाना। प्यारा गया रे प्यारा गया, गाना सुने हो ना, तो पांच का आना पांच का जाना, 1905 में ये घटना है, भौगोलिक पुनर्गठन। स्पष्ट। अब पांच कौन आया पांच कौन गया, इसको थोड़ा ध्यान से सुनो आप लोग। चलिए तो ऑनलाइन वाले रेडी हो जाओ। पांच कौन कौन सा आया, तो पांच रियासत, उसमें जानते हो भारत देश है ना, प्राचीन काल में राजतंत्र ज़्यादा चलता था, बाद में लोकतंत्र कब आया, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से, है ना। तो राजतंत्र रियासत, तो पांच रियासत जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ये एक रियासत मान लेते हैं, इसको दूसरा रियासत मान लेते हैं, इसको तीसरा रियासत मान लेते हैं, इसको चौथा रियासत और एक ठोके पांचवा रियासत। तो पांच रियासतों के नाम को आपको ध्यान रखना है जो शामिल हुआ कौन कौन से ये वाला क्षेत्र है। तो ये रियासत जो आए कहाँ से आए, तो पूछा जाता है ये कहाँ से आए, तो कहाँ से आए, अतिथि देवो भव, तो अतिथि लोग कहाँ से आए, तो आपको बोलना है छोटा नागपुर का पठार। बोल पाओगे छोटा नागपुर पठार, ये हमारे वर्तमान झारखंड का हिस्सा है। तो छोटा नागपुर का जो पठार एरिया है, इस पठार एरिया से पांच रियासतों को छत्तीसगढ़ में मिलाया गया और इसका आधार जो था मिलाने का आधार, प्रश्न आता है बाबू रे आधार बताओ, कौन आधार पे तुमन ह जुड़े हो, कौन आधार पे तुमन गए हो, ये आधार मोला बताओ, बेस क्या था। तो आपको बोलना है आधार भाषाई आधार। क्या बोलना है, भाषाई आधार। वो का है ना, एती की भाषा थोड़ा उड़िया रही से, उड़िया एड़ी बड़ी बड़ी समझ में नहीं आती से, अब ये थोड़ा वन भोजपुरी बिहारी समझ में आ जाता था, तो इसको क्या किए छत्तीसगढ़ में शामिल कर दिए। अब ये उड़िया तुम जाओ उड़ीसा में जाओ, तुम उड़ीसा में रहो, कोई दिक्कत नहीं, भारत में हो लेकिन तुम उड़ीसा में रहो। तो भाषाई आधार पर यहाँ पर पाँच का आना हुआ और पाँच का जाना। तो आपसे पूछा जाएगा कि छत्तीसगढ़ भौगोलिक पुनर्गठन जो हुआ 1905 में, उसका बेस क्या था, कोई लड़ाई झगड़ा हुई इसे नहीं, भाषाई आधार पर जो है अलग किया गया, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए तो ध्यान देंगे यहाँ पर, ये पांच का आना पांच का जाना, तो अभ्यर्थी ये पांच कौन कौन से था, तो सभी लोग ध्यान सुनेंगे। यहाँ पे लिख देता हूँ, लिख दूं, एक दो तीन चार और पांच, पांचों को सुनना है आप लोग, कौन सा पांच पांच था। पहला बोलना है रियासत, आपको बोलना है चांग भखार, चांग भखार रियासत। ये चांग भखार यहाँ पर है पहला नंबर, यहाँ पर जाओगे एमसीबी जो जिला है ना, वहीं पर चांग भखार की पहाड़ी है, भरतपुर बोलते हैं, तो चांग भखार रियासत। दूसरा ये क्षेत्र है कोरिया रियासत, इसको शामिल कर दिया गया। तीसरा ये देखेंगे तो इसका नाम है सरगुजा। कोई ट्रिक व्रिक की जरूरत नहीं है, हर चीज में ट्रिक घुसावे मजा नहीं आता। देखो दिन दहाड़े, ये है अपना पहला चांग भखार, दूसरा कोरिया रियासत, तीसरा सरगुजा रियासत। चौथा।
ये है आपका जसपुर रियासत। क्या बोलना है? जसपुर रियासत। और पांचवा जो मैं लिखने वाला हूं उसको मैं अलग कलर से लिखने वाला हूं, क्योंकि उसके पीछे साजिश है, साजिश है ना। जसपुर के बाद नीचे में आता है रायगढ़। सुने हो रायगढ़? दिमाग में रायगढ़ आता है, लेकिन रायगढ़ में ही एक छोटा सा क्षेत्र छुपा हुआ है जिसको बोलते हैं उदयपुर। क्या बोलना है? उदयपुर। ये रियासत को शामिल किया गया उदयपुर, जो कि धर्मजयगढ़ के नाम से आज जाना जाता है, रायगढ़ जिला में स्थित है। तो रायगढ़ जिला को मत मानना है समझ में, रायगढ़ जिला ऑलरेडी था। तो पांच नए रियासत, कौन कौन से पांच नए रियासत? चांग बखार, कोरिया, सरगुजा, जसपुर, उदयपुर। इन पांचों को छत्तीसगढ़ में शामिल किया गया, जोड़ा गया। तो ये शीर्ष क्षेत्र आप देख रहे हो बन के तैयार। अब हमको जानना है कि कौन कौन से क्षेत्र जो है वो बाहर हो गए। ये प्लस पाँच को तो जान गए, फिर से बोलो मेरे साथ, पांच तो प्लस कौन कौन सा हुआ। ऑनलाइन वाले मेरे साथ गुठियाएंगे। हर हर, क्या बात है, आप लोग एकदम शांत लग रहे हो ऑनलाइन वाले। हम्म, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा कौन कौन सा मेरे साथ दोहराना है आप लोग को, ठीक है। पहला कौन सा आया? चांग बखार रियासत, दूसरा कोरिया रियासत, तीसरा सरगुजा रियासत, चौथा जसपुर रियासत और खतरनाक चीज पांचवा उदयपुर। उदय का उदय हो गया भाई उदयपुर। तो ये पांच का नाम हुआ। अब पांच जो गए उसको हमको अब फोकस करना है। आजकल ये पांचों को पूछा जा रहा है कौन कौन सा जो गया, तो जो गया उसको याद कर लो, है ना, जो लौट के वापस ना आए, है ना, याद करो कुर्बानी। ऐसे ठीक गाना नहीं चलते पंद्रह अगस्त को, तो याद करो इनकी कुर्बानी। तो यहाँ पर आपको याद करना है जो क्षेत्र गए उनके नाम क्या क्या हैं। ऑनलाइन वाले ध्यान देंगे। हम्म, चलो, तो पहले याद करना है पटना रियासत। क्या याद करोगे? पटना रियासत। फिर याद करोगे सोनपुर रियासत, सोनपुर, पटना, सोनपुर बोल पाओगे? पटना, सोनपुर, नामन लेवात है ना बनत। हाँ, अगला देखो रॉयल खोल, रॉयल, राजस्थान रॉयल सुने हो तो रॉयल, और उसमें जाड़ दो खोल, है ना, कथरी खोल, रॉयल खोल, है ना। उसके बाद आपको याद करना है इधर बामरा, कसरे बामरा, ते जाबे की निजास चल दे तो महाराज, ये चल दिस तो बामरा। आखिरी में हड़ैलिया धर के काला हांडी, कसरे नोनी, है ना, जाबे की निजास वो जात हूँ मैके में, चल दिस मैके अपन काला हांडी। तो ये पांच को तुमको याद करना है। ये पांच कौन कौन से गए? पटना, उड़ान पटा गए, सोनपुर चल दिस मई के अपन, है ना। तीसरा रायल खोल, खोल में घुस गए, है ना। और चौथा बामरा और पांचवा कालाहांडी। ये पांच उन दिनों रियासत थे। इन पांचों रियासतों को शामिल कर दिया गया संबलपुर क्षेत्र में, या फिर कह सकते हो उड़ीसा क्षेत्र में। कहाँ? संबलपुर क्षेत्र या फिर कह सकते हो उड़ीसा क्षेत्र में शामिल कर दी गया। तो ये जो भूभाग है, ये भूभाग पूरा ये था, इसी में है ना, इसी भूभाग में, इसी भूभाग में सब था, पटना, सोनपुर, रायल खोल, बामरा, काला। तो प्रश्न आएगा इनमें से कौन सा शामिल है, मतलब यहाँ से अलग कर दिया गया, कौन सा आया? तो पांच ये और पांच ये दिखना चाहिए। चलो ऑनलाइन वाले मेरे साथ गोड़ बात करेंगे, ऑनलाइन वाले मेरे साथ गोड़ बात करेंगे। हाँ, पहला कौन गीस पहली? पटना। कसो पटना जावा थस नहीं चल दिस। दूसरा सोनपुर, जावे कि नहीं जास? जावत हो, तीजा है। तीसरा रायल खोल, कौन सा खोल? रायल खोल, कथरी खोल नहीं बोलना है, रायल खोल। चौथा बामरा, कस रे बाबू रे बामरा। हाँ, और पांचवा क्या बोलना है? कालाहांडी। आप लोग पढ़ोगे कालाहांडी बहुत ही ऐतिहासिक जगह है। इसी कालाहांडी से आप लोग पढ़ोगे इंद्रावती नदी का उद्गम हुआ है। कालाहांडी जो जिला है ना, आप जिला बन गए हैं, यहीं पे पहाड़ है, इसी पहाड़ से इंद्रावती नदी का उद्गम हुआ है। तो ये पांच आए और पांच गए। ये पांच के आने से और पांच के जाने से छत्तीसगढ़ का एक स्वतंत्र क्षेत्र जो है स्थापित हुआ। अब इसको देखने के बाद 1905 के बाद, अब देखो बड़े मजे के बाद 1905 जब ये घटना घटित हुआ, ये तुमको याद करना है। ऑनलाइन वाले यहाँ तक किसी को कोई दुख तकलीफ यस और नो कमेंट करेंगे। पांच का आना, पांच का जाना 1905 में, है ना, भाषाई आधार पर। यस और नो समझ में आया कि नहीं आया ऑनलाइन वाले? क्या बात है, आप लोग यार लाइक बटन को प्रेस नहीं कर रहे हो, मजा नहीं आ रहा है, कोई कमी है तो बताओ। हाँ, लाइक बटन को ऐसे दबाओ, दबाओ दबाओ लाइक बटन को। ढाई सौ लोग जुड़े हैं तो आप लोग दबाओ। और सभी से मेरा अनुरोध है कि आप लोग अपने अपने दोस्तों को शेयर करें ये क्लास। जिनको बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ना है छत्तीसगढ़ भयंकर डिटेल में, उसके लिए मेरी क्लास चलती है मोर छत्तीसगढ़ बैच। लेकिन जिनको CGPSC, cgvyapam, अभी पुलिस भर्ती, असिस्टेंट प्रोफेसर, प्रोफेसर, विज्ञान प्रयोगशाला परिचारक, इन सब में छत्तीसगढ़ मेरे द्वारा आप लोगों को पढ़ाया जाएगा। मेरी कोशिश रहेगी आप लोगों को कि मैं आप लोग को छत्तीसगढ़ पढ़ाऊँ, है ना। तो सभी लोग आप लोग जुड़ेंगे रोज़ाना शाम को। हाँ सर जी एक बार रिपीट कीजिए ना प्लीज़। चलिए, हिम्मत दास मानिकपुरी का हिम्मत देखो, बोला है फिर से फरमाइए सर। ठीक है बाबू रे, शुरुआत कर देता हूँ। तो देखो पांच कौन से आए और पांच कौन से गए, आधार क्या था? भाषाई आधार पर, याद रहेगा। चलो ऑनलाइन वाले गौर करेंगे। कई बार क्या है, बार बार पढ़ते भूल जाते, थोड़ा ध्यान से देखो, है ना, मैं समझ रहा हूँ उसकी तकलीफ को। हम्म, देखो जो आए वो क्या है? चांग बखार। जय माँ चांग देवी। प्रश्न आता है चांग देवी कहाँ है करके, तो याद ना इधर है एमसीबी जिला, चांग बखार रियासत। फिर कौन सा आया? कोरिया रियासत, ठीक है, सरगुजा रियासत, जसपुर रियासत और उदयपुर रियासत। ये पांच रियासतों का आगमन हुआ छत्तीसगढ़ में। आई समझ में? अब देखो कौन कौन गई, पटना चल दिस, सोनपुर, रायल खोल, बामरा और कालाहांडी, ये पांच चले गए। आई समझ में? रात भी काल गलत पूछना तो मतलब ट्रेस करे लाना चाहिए, है ना। चलो तो बहुत बढ़िया। हम्म, तो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर ये पांच के आने से जो है मैप स्पष्ट हो गया। अब देखो मजे की बात है ना, तो यहाँ पर आप लोग द्वितीय चरण में 1903 के बाद 19 से 5 को जान गए, जान गए ना। अब देखो मजेदार बात, 1905 के बाद न 1906, 7, 8, 9, 10, 11, 12 का हो इस तरह जानना नहीं है। हो इससे उस समय भी घटना, लेकिन अपन उतना ध्यान नहीं देना है। अपन ला सीधा कहाँ जाना है? 1905 के बाद 1918। कहाँ चलना है? 1918। भयंकर जबरदस्त चीज। ऑनलाइन वाले क्या बात है, मैं ऐसे करके इसे शेयर करता हूँ आप लोग को, आप लोग ऐसे मोबाइल में चपक के शेयर कर दिया करो, बड़ा अच्छा लगता है। ये ऐसे करके आप लोग शर्माते हो यार, मज़े नहीं आता है ना। शेयर कर दो है ना वीडियो को, ताकि सबको पता चले। हाँ तो देखो 1918 छत्तीसगढ़ जवान, और छत्तीसगढ़ के जवान कौन है देखना, यहाँ पर नाम आता है 1918। जैसे बोले तो तुम लोग को सपना दिखना चालू हो जाना चाहिए। क्या दिखना है? सपना, संकल्प। तो सपना और संकल्प, ये दो जगह जोड़ी बना लो, सपना के जोड़ी संकल्प। आजकल संकल्प नाम के लड़का भी रहते और सपना नाम के तो फेमस हीरोइन जानते छो है ना, सपना डांस हमारे छत्तीसगढ़िया एरिया में बहुत चलते। तो सपना और संकल्प, सपना और संकल्प के जोड़ी हावे बड़ सुंदर, का है बड़ सुंदर जोड़ी। तो सुंदर है ना, लाल लाल सुंदर, तो सुंदर लाल देख के आदमी शर्मा आ गई, तो पूरा नाम का होइस सुंदर लाल शर्मा। तो सुंदरलाल शर्मा को याद करना है 1918 में, सुंदरलाल शर्मा। अब आगे चल के बन गए का सीधा आदमी है ना, बड़ा ही है ना नेक आदमी, इसको बोला जाता है छत्तीसगढ़ का गांधी। क्या बोलते हैं इसको? छत्तीसगढ़ का गांधी। अहिंसावादी, ना काकरो से लड़ाई झगड़ा करना, ना काकरो से दुश्मनी लेना, सबके सहायता करना, ऐसा हमारे इस कौन? सुंदरलाल शर्मा। तो 1918 में का सपना का संकल्प, तो अक्सर प्रश्न में आता है, आपको ध्यान में रखना है कि 1918 में छत्तीसगढ़ के जाने माने राजनेता पंडित सुंदरलाल शर्मा, बामन आदमी, दिमाग तेज, इन्होंने सोचा कि क्यों ना छत्तीसगढ़ का जो क्षेत्र बन के जो तैयार हो गया है, है ना, पाँच के आने और पाँच के जाने से, तो एक मन में आ रहा है उसका सपना देखा कि यार छत्तीसगढ़ जो है मैपिंग के आधार पर, है ना, एक नया राज्य बनना चाहिए। तो उन्होंने जो है पांडुलिपि में सुंदरलाल शर्मा ने, ध्यान दीजिएगा, ये याद रख लो ना, सपना और संकल्प, तो इसको बोलते हैं सपना से आप सभी लोग याद रखेंगे, सपना से स्वप्न दृष्टा, स्वप्न दृष्टा, और संकल्प से बोलना है संकल्पनाकार, संकल्पनाकार, बोल पाओगे? तो छत्तीसगढ़ के प्रथम प्रश्न आता है, छत्तीसगढ़ के प्रथम स्वप्नदृष्टा, छत्तीसगढ़ के प्रथम संकल्पनाकार कौन थे? तो आपको बोलना है पंडित सुंदरलाल शर्मा। उन्होंने पांडुलिपि में जो है इस मैप को ड्रॉ किया। कौन सा मैप? ये वाला, ये मैप बन के तैयार होगी ना, या उन्होंने इसे ड्रॉ करा। ये हमारे पंडित सुंदरलाल शर्मा, देखो पंडित सुंदरलाल शर्मा, बोलो छत्तीसगढ़ के गांधी की जय, एक दो तीन चार, पंडित सुंदरलाल शर्मा की जय जयकार। ये क्या देखे, क्या देखे, कब देखे, कब देखे बताओ? 1918, 19 से एक कम 18। तो यहाँ पर ध्यान रखना है, इन्होंने ऐसे पांडुलिपि में, ये दे पांडुलिपि मतलब हाथ में ऐसे बनी से, ये ऐसे बनी से, दिखा तुम ला ऑनलाइन वाले आप लोग जरा देखिए गौर से, लुक एट मी, है ना, what I I mean drawing, ये देखो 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 देखो, ये ऐसे ऐसे, ये ऐसे, ये देखो, ये पूछी, ये देखो बस्तर वाले, ये आगे समझिए, ये पांडुलिपि में ऐसा मैप उन्होंने तैयार किया। तो 1905 में इसे बन गया था, लेकिन प्रथम स्वप्नदृष्टा, जब भी बात आएगी प्रथम स्वप्नदृष्टा, स्वप्नदृष्टा, और एक और याद रखना संकल्प, है ना, ये बड़ा अच्छा है संकल्प, प्रथम संकल्प, यहाँ पे ध्यान रखना, ऑनलाइन में ध्यान है कि प्रथम संकल्प, मैं भुला गया हूँ जोड़ी मला, देखो ये ऑनलाइन वाले, है ना, कहाँ है संकल्प, ये देखो संकल्प, संकल्प, तो दृढ़ संकल्प के अब छत्तीसगढ़ को क्या बनाएंगे, एक पृथक राज्य बनाएंगे, उसके मन में विचार है। जिसे तुम लोग सपना देखते हो, अब तो मैं यार अधिकारी बन के रहबे करूँ, मैं अब सरकारी नौकरी लगा के रहूंगा, ऐसा करके पता नहीं पड़ोसी से प्रभावित होके कि कुछ प्रभावित होके या किसी को तुम लोग प्रॉमिस किया तो पता नहीं, लेकिन तुम्हारे मंदन में वो आग जो है जल जाता है, है ना, और पूरा करने के लिए आप लोग बढ़ जाते हो। तो इन्होंने सपना भी देखा और फिर संकल्प भी किया, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसी बीच में एक चीज आता है तुमको ध्यान रखना है, आजकल आते कल्पना, एक और हीरोइन आगे, ठीक है, सपना और संकल्प। जानते हो आजकल सीरियल देखते हो तुम लोग टीवी में, टीवी में सीरियल देखना आजकल, है ना, मैं बहुत दिन से देख रहा हूँ ऐसे तो कैसे करूँ, खासकर शादी होने के बाद देखना ही पड़ता है टीवी भी, है ना।
तो शादी में देखना, शादी बोलता हूँ, सीरियल में देखना, चाहे वो जी टीवी हो, चाहे स्टार प्लस हो, चाहे सोनी टीवी, जो भी चैनल देखना तुम लोग। आजकल सीरियल में क्या रहता है, हीरो एक रहेगा और हीरोइन दो, हीरो एक हीरोइन दो, और उस चक्कर में वो पूरा सीरियल क्या है जानते हो, एक हीरो और दो हीरो, मतलब एक आदमी और दो बीवी, मेंटेन करना बड़ा दिक्कत है नहीं, झंझट चलते रहते। तो वैसे यहाँ पर देखो स्वप्न और संकल्प, मतलब सपना मतलब सपना, प्रथम सपना और पहला संकल्प बोलने से सुंदरलाल शर्मा। लेकिन यहाँ पे आ जाता है एक शब्द जो एग्जाम में पूछते हैं, कल्पना। कौन आ गया? कल्पना। ये देखो कल्पना। तो प्रथम कल्पनाकार, ऑनलाइन वाले थोड़ा ध्यान देंगे मेरी बातों को, गौर से फरमाएंगे, कल्पनाकार ले देकार। तो याद रखना प्रथम कल्पनाकार है ना, खूब कल्पना, भयंकर कल्पना किया, तो उसका नाम है डॉक्टर खूबचंद बघेल। सुने हो नाम ला, खूबचंद बघेल। तो छत्तीसगढ़ के प्रथम कल्पनाकार डॉक्टर खूबचंद बघेल को माना जाता है। ऐसा में तो प्रथम मतलब सपना, ये ये तुम्हारा सुरता रख रहे हो नहीं भुला जाओ। ये दे सपना कौन देखीस? सुंदर सपना। संकल्प कौन करी? सुंदर सन सुंदर करीस। लेकिन बीच में कौन आ गए? कल्पना। खूब कल्पना किया, ऐसे करके याद कर लेना। तो खूब कल्पना कौन के बाबू रे? खूबचंद बघेल। तो छत्तीसगढ़ का प्रथम कल्पनाकार बोलेगा तो खूबचंद को बोलना है, लेकिन छत्तीसगढ़ का प्रथम स्वप्नदृष्टा या छत्तीसगढ़ का प्रथम संकल्पनाकार बोलेगा तो आपको बोलना है किसको? पंडित सुंदरलाल शर्मा जी को याद करना है। बन जाएगा ना, चीजें क्लियर है। तो 1918 के ये चीजों का आपको याद करना है। हो गया, तो ये चीजों का आप लोग ध्यान रखेंगे। अब 1918 के बाद ऑनलाइन वाले, हाँ क्या बात है, ये लोग अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं, तुम लोग अपना काहे एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हो? चलो आ जाओ अब यहाँ पर। ये पहला चरण, द्वितीय चरण में जा रहे हैं। 1918 के बाद देखो अब आगे, और 1918 के बाद छह साल बाद आपको पढ़ना है 1924। ये 1924 में क्या हुआ, ध्यान से सुनिएगा। 1924, हम 1903 में जान गए क्या हुआ, क्या हुआ जान गए ना। 1905 में जान गए भौगोलिक पुनर्गठन, 1918 में सपना, संकल्प, कल्पना, ठीक है, जोड़ दो। इसमें किसका नाम रख देना? डॉक्टर खूबचंद बघेल। याद रहेगा आप लोग को। चलिए अब आते हैं 1924। तो 1924 में याद रखना, यहां पर पहली बार मांग किया गया, पहली बार मांग, ठीक है। क्या मांग? क्षेत्रीय मांग, क्षेत्रीय स्तर पर, क्षेत्रीय स्तर पर, मतलब छत्तीसगढ़ एरिया है, छत्तीसगढ़ में रहने वाले लोग जो है क्या किए कि यार चलो ना एक काम करते हैं, छत्तीसगढ़ को अलग से राज्य बनाने के लिए ट्राई करते हैं, ऐसे करके लोकल आदमी मन मांग करी। कहाँ का मन है तो याद करना है आपको, रायपुर राजनीतिक परिषद या रायपुर जिला परिषद कह सकते हो, यहाँ पर ऐसा लिख देना याद अच्छा रहेगा, रायपुर जिला परिषद, ठीक है। ये रायपुर जिला के परिषद के सदस्यों के द्वारा पहली बार जो है क्षेत्रीय स्तर पर मांग किया गया कि छत्तीसगढ़ क्या होना चाहिए, ये एक पृथक राज्य होना चाहिए। उन्नीस सौ चौबीस की इतनी बातों को आप लोग सुने बस रहो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। आगे बढ़े, अब उन्नीस सौ चौबीस के बाद कौन सा आ जाएगा, आप लोग ध्यान सुनेंगे। उन्नीस सौ चौबीस के बाद उन्नीस सौ पच्चीस, ऑनलाइन वाले ध्यान देंगे, उन्नीस सौ छब्बीस, उन्नीस सौ उनचालीस, उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, ये हो गया, आया समझ में, उन्नीस सौ अड़तालीस। उसके बाद ध्यान देना, उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, उसके बाद लटपट दो हज़ार यहाँ आएंगे। तो ये जो घटना है, क्या क्या हुआ इसमें, इसको मैं आज नहीं कल के एपिसोड में बताऊंगा। बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही सरल तरीके से इसको मैं बताऊंगा ताकि आप लोग के दिमाग में सेट रहे ये चीज़ें। तो यहाँ पर प्रथम चरण ठीक है कंप्लीट हो चुका है। द्वितीय चरण में थोड़ा सा हम आगे बढ़ने जाएंगे, आधा हुआ है, चौबीस है ना, पचास होती ही पूरा हो जाएगा। तो ऑफलाइन में जितने भी, ऑनलाइन में जितने भी स्टूडेंट है, कल मैं ये क्लास फिर कंटिन्यू करूँगा। इसके बाद यहाँ पे दूसरी क्लास होती है, तो आप लोग बने रहिएगा मेरी क्लास में। शाम को कल छः बजे मैं क्लास लूँगा, जल्दी लूँगा, ठीक है। तो जितने प्रतिभागी यहाँ तक किसी को कोई दुख तकलीफ होगा तो आप लोग कमेंट जरूर करिएगा, मैं जो है कल इसको कंटिन्यू कराऊँ। किसी को कोई डाउट होगा दिन दहाड़े पूछना कमेंट करके, बन जाएगा ना। हम्म, और सभी अभ्यर्थी ध्यान सुनेंगे। आप लोग जो है मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा साध्य PSC ACADEMY का, जिसमें मेरी स्पेशल क्लासेस चलती हैं, साध्य PSC ACADEMY का मोबाइल ऐप। और सभी अभ्यर्थियों को बता दूं कि अभी बहुत सारी परीक्षाएं अब होने वाली है, क्योंकि सितंबर का महीना अब निकलने वाला है। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च परीक्षा का दौर अब चालू हो जाएगा। बड़े बड़े एग्जाम जो है कुछ हो गए हैं, अब कुछ और होने का बाकी है, ठीक है जी। तो आप लोग जितने भी प्रतिभागी हैं सभी लोग आप मेहनत करते रहिए और कुछ आपके सुझाव होंगे तो आप लोग कमेंट करिए बिंदास। और आज की क्लास को मैं यहीं पे अल्प विराम देता हूं, कल इसको आगे और कंटिन्यू करेंगे। तो आप सभी का धन्यवाद हृदय से जुड़ने के लिए, मुझे झेलने के लिए। कल फिर झेलने के लिए तैयार रहेगा, मैं खूब झेलाऊंगा, कल कंटिन्यू झेलाऊंगा, है ना। तो धन्यवाद दिव्या, देविका, जितने प्रतिभागी सुन रहे हैं, कल हम लोग कंटिन्यू करेंगे। बस लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हम लोग कल आएंगे और चीज़ों को आसान तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। चलिए धन्यवाद साथियों।